बातियों, मन की बात में नए नए विशों की चर्चा होती रहती हैं, कई बार इस कारकम के जरिये हमें कुछ पुराने विशों की गहराई में भी उतरने का मौका मिलता है। पिछले महिने, मन की बात में मैंने मोटे अनाज और वर्ष 2023 को इंटरनेस्टरन मिलेटियर के तौर पर मनाने से जूरी चर्चा की थी। इस विशय को लेकर लोगों में बहुत उत्सुकता है। मुझे ऐसे धेरों पत्र मिले हैं जिसमें लोग बता रहे हैं कि उन्होंने कैसे मिलेट्स को अपने दैनीक भोजन का हिस्सा बनाया हुआ है। कुछ लोगों ने मिलेट्स से बनने वाली पारमपारिक वेंजनों के बारे में भी बताया है। ये एक बड़े बनलाव के संकेत है। लोगों के इस उत्साओं को देखकर मुझे लगता है कि हमें मिलकर एक ई-बुक तयार करनी चाहिए। जिसमें लोग मिलेट्स से बनने वाले डिसेस और अपने अनुभ़वों को साजा कर सकें। इससे इंटरनेशनल मिलेट्स येर शुरू होने से पहले हमारे पास मिलेट्स को लेकर एक पब्लिक एनसाइक्लोपीडिया भी तयार होगा। और फिर इसे माई गौफ फॉर्टल को पब्लिस कर सकते हैं। साथियों मन की बात मैं इस बार इतना है। लेकिन चलते-चलते मैं आपको नेशनल गेम्स के बारे में भी बताना चाहिबा। 29 सितंबर से गुजरात में नेशनल गेम्स का आयोजन हो रहा है। इस बड़ाई खास मोका है क्योंकि नेशनल गेम्स का आयोजन कई साल बाद हो रहा है। कोवीड महमारी की वज़र से पिछली बार के आयोजनों को रत करना पड़ा था इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले हर खिलाडी को मेरी बहुत बहुत शुब कामना है